Hi friends, welcome to the channel UPSC on your tip. आज के इस वीडियो में जो आज का हमारा टॉपिक है उसका नाम है A Doll's House और इसके ऑथर कौन है? Henrik Johan Ibsen. ठीक है, इस प्ले के बारे में थोड़ा आगे जानने से पहले एक बार हम इसके ऑथर के बारे में जानते हैं। और इनके ऑथर का नाम, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है कि इनके ऑथर का नाम है हेनरिक जोहान Ibsen. इनका बर्थ जो हुआ है वो मार्च 1828 में हुआ और इसकी इनकी डेथ जो है वो ट्वेंटी थर्ड मई 1906 में हुई है। और देखिए ये एक नॉर्वेजियन प्ले राइट रहे हैं। प्ले राइट का मतलब वो होता है जो ड्रामा वगैरह लिखते हैं, ठीक है। और ये एक थिएटर डायरेक्टर भी रहे हैं। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात इनके बारे में है वो ये है कि he is known as the father of realism. इनको रियलिज्म के फादर भी कहा जाता है। और इसके बाद जो है इनका कोई भी जो ड्रामा रहा हो या इनकी कोई भी नॉवल रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट रही है अपने समय में। और इनफैक्ट ये भी अपने समय के सबसे इंपॉर्टेंट या इन्फ्लुएंशियल प्ले राइट रहे हैं। इसके अलावा जो है देखिए शेक्सपियर के बाद अगर किसी के प्ले अगर परफॉर्म किए जाते हैं तो वो हैं हेनरिक जोहान Ibsen के, ठीक है। इनफैक्ट जो आज हम जो पढ़ने वाले हैं A Doll's House, वो जो है 2006 में सबसे ज़्यादा परफॉर्म किए जाने वाले प्ले की कैटेगरी में था। इसी से पता चल सकता है कि ये प्ले कितना इंपॉर्टेंट और कितना अच्छा रहा है, ठीक है। इसके बाद देखिए जैसे कि मैं हर बार आप लोगों को बताती हूँ कि किसी प्ले या किसी नॉवल के बारे में अगर आप लोगों को पूरा स्केच चाहिए और समझना है कि वो प्ले किस बारे में डील कर रहा है तो एक बार हम लोगों को ज़रूर पता होना चाहिए कि वो प्ले जो है वो किस जेनर के अंदर आ रहा है, ठीक है। देखिए ये कई बार बोला जाता है कि ये जो हमारा A Doll's House है वो एक कहीं ना कहीं जो है एक प्रॉब्लम प्ले है, ठीक है। तो अगर हम ये जान जाते हैं कि what does the term problem play actually means, तो हम पक्का इस प्ले के बारे में एक रफ स्केच हमारे माइंड में बन जाएगा और हम मैं श्योर हूँ कि आप लोगों को अपने आप इसकी कहानी समझने में बहुत अच्छा फील होगा, ठीक है। देखिए जैसे कि इसका नाम सजेस्ट कर रहा है कि प्रॉब्लम प्ले है, ठीक है। तो प्रॉब्लम प्ले वो ड्रामा होता है जो किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम के ऊपर बेस्ड होता है। अब ये जो प्रॉब्लम रहती है वो सोशियोलॉजिकल मतलब सामाजिक होती है नेचर में। फॉर एग्जांपल एम्प्लॉय अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में रहेगा या इनएडिक्वेट हाउसिंग के बारे में रहेगा, लेबर अनरेस्ट के बारे में रहेगा और फेमिनिस्ट होगा जैसे कि जो कि औरत के अधिकारों पे होता है। तो सेम ये जो आज का हमारा ड्रामा है वो जो है वो अपने समय में जो औरतों के साथ जो प्रॉब्लम थी, औरतों की पोजीशन थी सोसाइटी में, उस चीज़ पे बेस्ड है, ठीक है। इस जो प्ले की जो मेन हीरोइन है वो अपने समय की प्रॉब्लम्स को अपने आप जो है कैरेक्टराइज करती हैं, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आप लोगों को क्लियर होगा। तो आगे अब हम लोग इस प्ले के कैरेक्टर्स को देखते हैं। देखिए इस प्ले का जो सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है वो है नोरा हेल्मर, ठीक है। ये इस प्ले की हीरोइन है और इनके तीन बच्चे हैं और ये वाइफ है टॉरवर्ल्ड हेल्मर की, जो कि एक बैंक मैनेजर है, ठीक है। I hope यहाँ तक क्लियर है। अब इसके बाद देखिए इस प्ले में जो बाकी जो कैरेक्टर्स हैं वो हैं डॉक्टर रैंक, जो कि फैमिली फ्रेंड है किसके, टॉरवाल्ड हेल्मर के, एंड ये हैं फिर क्रिस्टाइन लिंडे। क्रिस्टाइन लिंडे जो है वो नोरा हेल्मर की फ्रेंड है। इसके बाद जो है इसके बाद जो हमारा जो नेक्स्ट कैरेक्टर आता है उसका नाम है नील्स क्रॉक्स्टेड और ये इस प्ले का विलन है। जैसे कि हमारी हमेशा हर मूवियों में कोई ना कोई विलन होता है, तो इस नॉवल का या इस फिल्म का विलन कहा जाए तो वो हमारे क्रॉक्स्टेड हैं, ठीक है। I hope यहाँ तक आप लोगों को कैरेक्टर्स भी आप लोगों के माइंड पे कहीं ना कहीं स्केच आउट हो गए होंगे। तो अब हम इस प्ले का जो है समरी देखते हैं। देखिए सबसे पहले तो ये जो प्ले है वो तीन एक्ट का है और हम स्टार्ट कर रहे हैं एक्ट वन से। एक्ट वन की स्टार्टिंग में जो है वो क्रिसमस के समय से स्टार्ट होता है और इस जो है प्ले की ओपनिंग में जो नोरा हेल्मर जो है वो अपने साथ कुछ सामान खरीद करके बाहर से आती हैं। जिस समय वो अंदर आती हैं उनके हस्बैंड और टॉरवेल्ड जो है वो अपनी स्टडी में काम करते रहते हैं और जैसे ही वो आती हैं उन्हें देख करके उनके हस्बैंड बाहर बाहर आते हैं और जैसे ही देखते हैं कि उन्होंने इतना सारा जो है गिफ्ट वगैरह खरीदा खरीदा हुआ है, तुरंत उसके बाद चिल्लाने लग जाते हैं कि कैसे तुम इतना खर्चा कर दी, क्या ज़रूरत थी इतना खर्चा करने की और ऐसा वैसा। तो और उसको जो है कई बड़ी मतलब कई भद्दे शब्दों से उनको जो है इंगित करते हैं और वो काफ़ी उनका छोटा सा मुंह बन जाता है, ठीक है, नोरा का। तो ये जैसे ही नोरा ये सब सुनती है तो नोरा कहती है कि इस बार तो टॉरवेल्ड जो है तुम्हारा प्रमोशन हुआ है और दूसरा आज क्रिसमस का दिन है तो हम इतना तो अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन टॉरवेल्ड बिल्कुल मना कर देता है कि नहीं आप तुम बिल्कुल खर्चा नहीं कर सकती हो और इतना फालतू का खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो नोरा बेचारी बहुत एकदम अपसेट फील करती है और वो कुछ नहीं बोलती। इसी बीच में जो उनकी नौकरानी की एंट्री होती है और वो बताती है कि हमारे यहाँ जो है दो लोग आए हुए हैं, मिसेस क्रिस्टीन लिंडे जो कि किसकी फ्रेंड है, नोरा की फ्रेंड है, और एक आए हैं डॉक्टर रैंक जो कि काफ़ी क्लोज फ्रेंड रहे हैं इस फैमिली के, ठीक है। और वो इतने क्लोज फ्रेंड रहे हैं कि वो जब भी आते हैं तो उनके लिए अलाउ रहता है कि वो तुरंत जो है टॉरवेल्ड की स्टडी में जा सके। अब इसके बाद जो रहता है, अब जैसे कि नोरा और क्रिस्टीन जो है वो बहुत पुरानी फ्रेंड्स हैं एक दूसरे की, तो ये बैठ जाती हैं और आपस में बात बात करने लग जाती हैं। तो क्रिस्टीन बात ही बातें बताती है कि देखिए देखो जो मेरे साल मैंने बहुत अपने साल जो है वो बहुत मुश्किलों से काटे हैं, इनफैक्ट जो मेरा हस्बैंड है वो भी ख़त्म हो जाता है और अपने पीछे खुद तो मर गया लेकिन पीछे ना पैसे छोड़ा ना कोई बच्चे बच्चे छोड़ा। तो नोरा इतना सुन के नोरा कहती कि कोई बात नहीं, सबके पास कोई ना कोई दिक्कतें, इनफैक्ट हमारे भी कोई हालात बहुत अच्छे नहीं हैं, हमारे भी दिन कोई बहुत ईजी नहीं गए, हमने भी बहुत सारे दुख देखे हैं। देखिए जैसे कि एक बार जो है टॉरवेल्ड जो है वो बीमार पड़ जाता है और हम लोगों को उसको लेकर के कहाँ जाना पड़ता है, इटली में, ताकि वो जो है वहाँ पे जल्दी रिकवर कर सके। तो इतना सुनने के बाद क्रिस्टीन जो है फिर भी क्या कहती है, अरे नहीं मेरे साथ तो देखो क्या क्या दिक्कत रही है, मेरी मम्मी जो है वो बीमार पड़ गई और मुझे जो है उनका ख्याल रखना पड़ा, और इतना ही नहीं वो अपने मेरे छोटे छोटे भाई थे मुझे उनका भी ख्याल रखना पड़ा और उनको वो भी जब अब बड़े हो गए हैं, सब अपनी अपनी जिम्मेदारी हो गई, तब जाके अब मैं थोड़ा सा फ्री हुई हूँ और अब मेरे पास ऐसा कुछ है भी नहीं, अब मेरा जीवन एकदम खाली है, तो अब मैं कुछ काम धाम करना चाहती हूँ।
और अब क्या कहते हैं, देखती हूँ। तो इतना सुन करके नोरा बोलती है कि ठीक है, मैं देखती हूँ, मैं टॉर्वेल्ड से बात करूँगी कि वो तुम्हारे लिए कोई अच्छी सी जॉब दे सके, ठीक है। इतने पे भी क्रिस्टीन जो है वो, क्रिस्टाइन लिंडे जो है वो एकदम खाली नहीं होती है, खुश नहीं होती है। इसके बाद भी नोरा को तुरंत बोल देती है, अरे तुम्हारी लाइफ तो बहुत अच्छी है, तुम तो आज भी एकदम बच्चे जैसी हो। तो नोरा इतना सुनती है क्योंकि नोरा ऑलरेडी बहुत स्ट्रगल कर रही होती है, ठीक है। ये बात में किसी को पता नहीं होता है, जैसे हम किसी को देख करके हमको लगता है कि इसकी लाइफ बहुत खुश है, लेकिन हमें क्या पता कि वो अपनी लाइफ में कितना स्ट्रगल कर रही है। सेम वही चीज़ क्या होता है, नोरा को देख करके लिंडे को लगता है, क्रिस्टीन लिंडे को लगता है। तो क्रिस्टीन लिंडे जो नोरा को हँसते हँसते कह देती है कि अरे तुम्हें क्या पता कि तुम तो एकदम अभी भी बच्चे जैसी हो। तो नोरा जो है एकदम अपने आप को फील करती है कि यार बताओ ये बिल्कुल उसको कुछ भी नहीं पता है मेरे बारे में। तो वो हँसते हँसते जो है अपना क्या कहते हैं, क्रिस्टीन को अपनी एक सीक्रेट बात बता देती है, बताती है कि जब टॉर्वेल्ड जो है बीमार पड़ा था तब उसको बाहर इटली ले जाने के लिए हमको काफ़ी पैसे की सख्त ज़रूरत पड़ी थी और हमारे पास इतने पैसे थे भी नहीं। तब जो है मैंने ये जो पैसे जो है एक अपने सीक्रेट एडमायरर से जो है अरेंज किए थे और ये बात आज तक टॉर्वेल्ड को नहीं पता है। और टॉर्वेल्ड को मैंने ये बताया कि ये पैसे जो है वो मुझे मेरे पापा से मिले, लेकिन ये जो पैसे मैंने इलीगली मैनेज किए थे, ठीक है। अब देखिए सोचिए कि उस समय की सिचुएशन देखिए कि क्या है, एक वाइफ अपने हस्बैंड से नहीं बता सकती है कि मैं तुम्हारे ही बीमार के लिए, तुम जो बीमार हुए थे मैं उसके लिए मैंने पैसे कहाँ से अरेंज किए, क्योंकि उस समय देखिए जो सोसाइटी थी वो इतना औरतों को जो इंपॉर्टेंट पोजीशन पे नहीं रखती थी कि वो पैसे लेकर के आए तो हस्बैंड के लिए रिस्पेक्टेबल होगा। उनको ये लगता था कि नहीं, अगर हस्बैंड के लिए वाइफ ने लाया है तो ये बिल्कुल डिसरिस्पेक्ट वाली बात हो गई है, ठीक है। अब यहाँ इन दोनों में बात चल ही रही थी कि देखिए यहाँ पे अब किसकी एंट्री होती है, क्रॉक्स्टड की, जो कि मैंने आप लोगों को पहले बताया विलन था, ठीक है। ये एक लो लेवल एम्प्लॉय है टॉर्वेल्ड के बैंक में, ठीक है। अब जैसे ये आता है और नोरा इसको देखती है, नोरा काफ़ी अनईजी हो जाती है इसको देख करके और नोरा बोलती है कि तुम स्टडी में जा सकते हो, ठीक है। तो जैसे ही क्रॉक्स्टड अंदर जाता है, कुछ देर बाद डॉक्टर रैंक जो है वो वहाँ से स्टडी से वापस बाहर आ जाते हैं और जाते हैं तो बोल के कि जो अभी अंदर आदमी गया है वो बिल्कुल मॉरली सिक है, बिल्कुल अच्छा आदमी नहीं है, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे ही क्रॉक्स्टर की क्रॉक्स्टर से टॉर्वेल्ड की मीटिंग खत्म हो जाती है, वो भी बाहर आता है स्टडी से। जैसे ही वो स्टडी से बाहर आता है तो नोरा उससे क्या बोलती है कि क्या आपके, ये मेरी फ्रेंड क्रिस्टीन है और ये अनएम्प्लॉयड है और विडो भी है, क्या आपके पास इसके लिए कोई काम है? तो टॉर्वेल्ड बोलता है कि हाँ हाँ बिल्कुल, इनफैक्ट अभी हमारे पास एक जो है पोजीशन खाली हुई है, मैं इनको दे दूंगा। अब बताइए ये किसकी पोजीशन की बात कर रहा है, जानते हो? ये ना क्रॉक्स्टड को निकालने वाला, अभी आगे कहानी में पता चलेगा, मैं आप लोग को पहले ही बता दे रही हूँ ताकि आप लोग थोड़ा सा जान पाए, ठीक है। अब इसके बाद जो है अब टॉर्वेल्ड, क्रिस्टीन और रैंक जो है वो सबके सब जो है छोड़ करके रूम चले जाते हैं और नोरा वहाँ पे अकेले हो जाती है। इतने में जो है वापस इनकी नैनी यानी कि नौकरानी की एंट्री होती है और वो बच्चों को लेकर के आती है और नोरा उनके साथ कुछ देर खेलती रहती है कि इसी बीच में क्या होता है, क्रॉक्स्टड वापस आता है। क्रॉक्स्टड को देखकर नोरा एकदम चकित हो जाती है कि ये तो चला गया था, कैसे आया। तो नोरा उससे बोलती है कि क्या काम है। तो क्रॉक्स्टड बोलता है कि जो है तुमको पता है कि तुम्हारा हस्बैंड टॉर्वेल्ड जो है वो मेरे को निकालना चाहता है बैंक से, तो मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी मदद करो ताकि टॉर्वेल्ड जो है वो मुझे बैंक से ना निकाल, अ, कौन ना निकाल सके मुझे, टॉर्वेल्ड जो मुझे बैंक से ना निकाल सके और मुझे जॉब करने दें, ठीक है। तो इतने में नोरा बोलती कि इसमें मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ, मैं तो उसमें कुछ भी नहीं कर सकती, तुम अपना काम खुद देखो। तो और वो डायरेक्टली मना कर देती, ठीक है। तो जैसे ही वो मना करती भाई साहब, अब इधर क्रॉक्स्टड जो है वो उसको ब्लैकमेल करने लग जाता है। अब ब्लैकमेल कैसे करता है, वो बोलता है कि देखो जो तुम अपने पापा के लिए जो तुमने लोन लिया था ना और जो तुम इटली गई थी उसके बारे में मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, और मुझे ये भी पता है जो तुम इटली गई थी ना वो तुम ऐसे नहीं गई थी, तुम अपने पापा के फर्जी नकली साइन करके गई थी, क्योंकि तुम्हारे पापा तो उस समय क-, ड-, तुम्हारे पापा की तो डेथ हो चुकी थी, तो तुम कैसे चली गई। अब जैसे ही जो है नोरा सुनती है, नोरा तो एकदम हैरान परेशान हो जाती है, ठीक है। और क्या कहते हैं इसी बीच में क्या होता है, फिर जैसे ही टॉर्वेल्ड आने वाला रहता है फिर क्रॉक्स्टर इतना बोल करके चला जाता है। अब क्रॉक्स्टर आता है तो नोरा बेचारी बहुत ट्राई करती है उसको कन्विंस करने की कि वो किसी भी प्रकार से, अ, क्रॉक्स्टर को ना निकाले, लेकिन टॉर्वेल्ड जो है वो रिफ्यूज़ कर देता है और उसको बताता है कि क्रॉक्स्टर कोई अच्छा आदमी नहीं है, वो बहुत ही झूठा आदमी है, बेईमान आदमी है और तुम परेशान मत हो, उसकी तो नौकरी जाएगी जाएगी, ठीक है। अब इतने में किसकी एंट्री होती है, अब देखिए एक्ट वन खत-, एक्ट वन खत्म होता है और यहाँ से हमारा एक्ट टू स्टार्ट होता है। अब एक्ट टू किस, एक्ट टू के स्टार्टिंग में क्या होता है, क्रिस्टीन जो है वो वापस आती है, घर आती है, यहाँ पे वो नोरा की मदद करती रहती है। नोरा के पास एक ड्रेस होता है, वो थोड़ा सा कुछ फट फट जाता है, उसको रिपेयर करने के लिए आती है, क्योंकि वो नोरा को दूसरे दिन वो पहनना रहता है कपड़े को, ठीक है। इसी बीच में जो है टॉर्वेल्ड फिर आता है और टॉर्वेल्ड जो है जैसे ही बैंक से आता है वो नोरा उससे फिर बोलने लग जाती है कि आ, करके तुम प्लीज़ कोशिश करो उसको मत निकालो, मुझे डर लग रहा है कि कहीं वो क्रॉक्स्टर तुम्हारे खिलाफ कुछ गलत बात ना बोले, कोई लाइबलिस्ट आर्टिकल्स ना पब्लिश कर दे। तो टॉर्वेल्ड फिर जो है टॉर्वेल्ड जो है उसको बोलता है कि अरे नहीं, मैं उसका जो है पूरा बर्बाद कर दूंगा और जो है मैं उसको, और तुम परेशान मत हो, वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता है। और वो उसके डर को हटाने की कोशिश करता है। उसके बाद बोल देता है कि अब हम इस बारे में बात नहीं करेंगे, ठीक है। तभी डॉक्टर रैंक आते हैं, जो कि कौन है, फैमिली फ्रेंड है। अब नोरा को क्या लगता है, अब ये तो शायद हमारी मदद कर सकते हैं। तो जैसे ही नोरा क्या कहते हैं डॉक्टर रैंक से फेवर मांगने की बात करती है तो रैंक आते हैं और बताते हैं कि वो अपने बारे में ही बताना चालू कर देते हैं कि देखो मुझे ना ट्यूबरक्लोसिस हो गया है और ये बहुत ही बैड कंडीशन में है। और इसी बीच में वो रिवील भी कर देते हैं कि वो कहीं छुप करके जो है वो कहीं अंदर मन से जो है वो नोरा से हमेशा प्यार करते रहे हैं और इनफैक्ट वो नोरा से प्यार करते हैं, ठीक है। तो नोरा यहाँ कुछ बोल पाती डॉक्टर रैंक से, इसी बीच में क्या हो जाता है, वो इस बात में जैसे ये बात पता चलती कि डॉक्टर रैंक नोरा से प्यार करते हैं, वो एकदम वो जो एनवायरनमेंट रहता है वो दूसरे टेंजेंट पे चला जाता है और नोरा कुछ नहीं बोल पाती, ठीक है।
अब यहाँ पे क्या होता है, अब देखो, अब क्रॉक्स्टड फिर आता है, तब तक टॉर्वल्ड इसको जो है निकाल चुका होता है क्रॉक्स्टड को, ठीक है, एकदम चिढ़ करके आता है और फिर जो है नोरा को आ, बोलता है कि आ, करके नोरा से एकदम बात करने के लिए आता है। उतने में नोरा डॉक्टर नोरा उसको देखती है क्रॉक्स्टड को और डर जाती है। डॉक्टर रैंक को बोलती है कि तुम को जाके टॉर्वल्ड से स्टडी में बात करो ताकि वो जो है क्रॉक्स्टड को ना देख पाए, ठीक है। तो इधर डॉक्टर रैंक जो है क्या करते हैं, वो चले जाते हैं टॉर्वल्ड के पास स्टडी में और फिर क्रॉक्स्टड आता है किससे, नोरा से कन्फ्रंट करता है और बोलता है कि मैं, मुझे तो जॉब से निकाल दिया है, ठीक है, और अब मैं साफ साफ बोल रहा हूँ, अब मुझे किसी की परवाह नहीं है, ना अब मुझे तुम्हारे बाकी बचे हुए लोन की परवाह है और ना मुझे अब तुम्हारे हस्बैंड की परवाह है, ठीक है। मैंने मेरे जो तुमने लोन दिया था मैंने उस बॉन्ड को निकाल लिया है और अब मैं जो है इस बॉन्ड के बदले तुम्हारे हस्बैंड टॉर्वल्ड को ब्लैकमेल करूंगा और इनफैक्ट उसको सिर्फ इतना नहीं बोलूँगा कि वो मुझे काम पे रखे, बल्कि मैं उसे ये तक बोलूँगा कि मुझे प्रमोट करे। सोच लो वो कितना उसको परेशान कर रहा है, ठीक है। तो नोरा बोलती है यार ऐसा मत करो, बिल्कुल मत करो, क्योंकि मैंने बहुत कोशिश की है उसको अपने हस्बैंड को मनाने की, लेकिन वो किसी तरीके से नहीं माना, ठीक है। तो क्रॉक्स्टड बोलता है कि ठीक है, वो नहीं माना तो नहीं माना, अब तुम लोग जानो, मैंने तो मैंने तो एक लेटर लिख दिया है और जिसमें तुम्हारी जो तुमने ये चोरी करी है ना, जो तुमने क्राइम किया है, वो मैंने पूरा अच्छे से डिटेल करके बता दिया है और टॉर्वल्ड के मेल बॉक्स में डाल दिया है, जो कि इस समय लॉक है। अब भाई अब इधर नोरा को पता चलता है, नोरा तो एकदम परेशान हैरान, अब वो करे तो करे क्या करे। तो नोरा जो है वो पूरा का पूरा क्रिस्टीन को बताती है कि ऐसा ऐसा हो गया है, ठीक है, और वो बोलती है कि ये है क्रॉक्स्टड का एड्रेस और तुम जाओ उसकी मदद करो। तो इधर जो है क्रिस्टीन जो है हाँ बोल देती है कि ठीक है मैं मदद करूँगी। उतने में जो है टॉर्वल्ड जो है फिर अंदर आता है और अपने मेल को देखने की कोशिश करता है। उतने में अब नोरा परेशान, नोरा क्या करती है कि किसी तरीके से उसको डिस्ट्रैक्ट करती है, और डिस्ट्रैक्ट कैसे करती है, उसको बोलती है कि यार प्लीज़ तुम जो है मेरी मदद करो डांस करने में, और इसी तरीके से जो है वो पूरी शाम जो है वो उसको परेशान मतलब अपने साथ व्यस्त रखती है इस टाइप का बच्चों टाइप का बिहेवियर करके, ठीक है। और यहाँ पे शाम तो गुजर जाती है और लेकिन मन ही मन जो है उसको बहुत डर लगा रहता है कि कहीं उसको पता ना चल जाए, पता ना चल जाए, ठीक है। अब इधर क्या होता है, अब क्रिस्टीन जो है क्रॉक्स्टड के पास चले जाती है और उसको बताने लग जाती है कि देखो वो क्यों शादी करी थी, क्योंकि उसका हस्बैंड बहुत पर, बहुत बेकार आदमी था और ऐसा वैसा, और वो बोलती कि अब तो मेरे पास कोई है नहीं, मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ, तो लेकिन इसके लिए तुम्हें एक काम करना होगा। तो क्रॉक्स्टड ठीक है खुश हो जाता है कि क्रिस्टीन से मैं शादी कर लूँगा, क्योंकि क्रिस्टीन बोलती है कि अब इसके बाद मैं काम कर ही रही हूँ बैंक में, मैं करूँ तुम करूँ बात तो एक ही है। तो इधर क्रिस्टीन क्रॉक्स्टड बोलता है ठीक है अच्छा, और क्रॉक्स्टड अपना माइंड चेंज कर देता है, ठीक है, और वो अपना सोचता है, वो बोलता है ठीक है मैं लेटर तो ले लूँगा, लेकिन अब तो मैंने लेटर को जो है पोस्ट कर दिया, अब क्या करूँ। तो यहाँ पे क्रिस्टीन बोलती है कि तुम एक काम करो, तुम पूरा का पूरा जो है वो बता दो, सच बता दो कि, कि तुम ब्लैकमेल कर रहे थे, ऐसा एक लेटर लिख दो। तो टॉर्वेल्ड जो है वो आपका क्रॉक्सटड जो है वो तैयार हो जाता है, ठीक है। यहाँ तक तो हुआ। और उधर पार्टी से क्या होता है, ये जो है और टॉर्वेल्ड जो है वो नौ, नोरा को एकदम घसीटते हुए लेकर के आता है कि चलो चलो घर चलो, क्योंकि वो वैसे भी उसकी ज़्यादा कोई इज्जत करता नहीं रहता है, ठीक है, नोरा की। और लेकर के आता है और फिर अपने मेल को चेक कर, सोचता है कि मैं अपने मेल्स को चेक करूँ। उतने पे डॉक्टर रैंक जो है वो आ जाते हैं, ठीक है। और उधर डॉक्टर रैंक थोड़ी बहुत बात करते हैं, लेकिन फिर उसके बाद डॉक्टर रैंक चले जाते हैं। अब टॉर्वेल्ड जो है अपना इधर लेटर निकाल लेता है। अब भाई लेटर तो उसके हाथ में लगा, अब सोचो क्या होने वाला है, ठीक है। जैसे जैसे वो पढ़ता है वैसे वैसे नोरा को डर लगता रहता है, अपने उसको लगता है कि अब तो मैं गई, अब तो मैं जिंदा नहीं बचने वाली हूँ, ठीक है। जैसे टॉर्वेल्ड पूरा लेटर पढ़ लेता है, वो उस लेटर के साथ आता है, क्रॉक्सटड के लेटर के साथ, और उसके ऊपर खूब चिल्लाता है, उसको क्या क्या उल्टा सीधा बोलता है, बोलता है तुम्हारी वजह से अब जो है मैं पूरा का पूरा क्रॉक्सटड के हाथ के अंदर हूँ और अब मुझे जो है पूरी क्रॉक्सटड की सारी डिमांड्स को पूरा, पूरा करना पड़ेगा बिना कुछ बोले, क्योंकि तुम्हारे कारण तो मेरी पूरी बेइज्जती हो जाएगी अगर मैं अगर नहीं इस उसकी बातों को मानता हूँ। और उसको बोलता है कि तुम बहुत ही डिसऑनेस्ट हो, तुम इमोरल वुमेन हो, इनफैक्ट तुम मेरे बच्चों को बड़ा करने के लायक नहीं हो। और तो और वो ये बोलता रहता है कि अब जो हमारी शादी है ना वो सिर्फ और सिर्फ एक नाम मात्र की है, और वो सिर्फ लोगों के सामने दिखाने के काम आएगी और किसी काम की नहीं। अब सोचो उसको कितना कुछ बोल दिया उससे बिना कुछ सोचे हुए, ठीक है। अब इधर फिर देखो इनके मेड की एंट्री होती है। अब मेड जो है वो एक लेटर लेकर के आती है जो कि नोरा के हाथ में दे देती है। ये लेटर जो रहता है वो क्रॉक्सटड का रहता है। तो तुरंत टॉर्वेल्ड बोलता है कि ये लेटर मुझे दो, ठीक है। तो टॉर्वेल्ड को वो लेटर दे देते हैं। तो टॉर्वेल्ड जैसे उस लेटर को पढ़ता है वो काफ़ी एग्जल्ट फील करता है, बहुत खुश होता है कि वो तो बच गया, क्योंकि इस लेटर में क्रॉक्सटड बोलता है कि वो जो है जो भी उसने बॉन्ड वो बोला था वो सब चीज़ वो मना करता है और बोलता है कि अब वो ऐसा कुछ नहीं करेगा। और वो बताता भी कि जो उसको ब्लैकमेल कर रहा था वो नहीं करेगा, ठीक है। तो जो टॉर्वेल्ड जो है वो तुरंत जो है वो लेटर को जला देता है और जो उसने बोला रहता है, इतना कुछ बुरा बुरा बोला रहता है, वो अपनी वाइफ को बोलता है कि अरे मैंने गुस्से में बोल दिया, अब तो मुझे माफ़ कर दो, अब ऐसा नहीं होगा, अब मैं नहीं बुलाऊंगा, अब मैं ऐसा नहीं बोलूँगा, अब मैं जाओ, मैंने बोल दिया तो बोल दिया। काफ़ी उसको कन्विंस करने की कोशिश करता है, लेकिन अब नोरा तो नहीं कन्विंस होगी, क्योंकि नोरा को पता चल चुका है कि वो सोच रही थी कि उसका हस्बैंड जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैन है, लेकिन उसका आदमी जो हस्बैंड जो है वो स्ट्रॉन्ग नहीं है ना कोई गैलेंट मैन है जैसा कि वो सोच रही थी। और इनफैक्ट जो है वो नोरा से प्यार व्यार नहीं करता है, वो प्यार सिर्फ अपने आप से करता है, अपनी पोजीशन से करता है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, यहाँ पे लास्ट में क्या होता है, नोरा जब ये सब चीज़ जान जाती है तो नोरा साफ साफ बोलती है कि मुझे सब कुछ पता चल चुका है, आज तक तुमने मुझे सिर्फ एक गुड़िया की तरह ट्रीट किया है, ठीक है, और मुझे पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक डॉल बन के रही हूँ, पहले अपने हस्बैंड, अपने पापा की, फिर तुम्हारी, और इस तरीके से सब जो है मुझे डॉल बना के रखे हुए हैं, ठीक है। और अब क्या होता है, अब इधर टॉरवेल्ड को तो ये डर रहता है कि अगर इस ये चले गए या कुछ हो गया तो मेरी फैमिली रेप्यूटेशन का क्या होगा। तो वो काफ़ी उसको इम्प्रेस करने की कोशिश वो करता है, बोलता है नहीं तुमने आज तक सारी ड्यूटीज़ अपनी अच्छी से निभाई, तुम एक अच्छी वाइफ हो, एक अच्छी मदर हो। लेकिन नोरा बोलती है कि ठीक है उसने सारी ड्यूटी तो निभाई, लेकिन कुछ ड्यूटी अब उसकी अपने लिए भी है और जो कि अब बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो ऐसा करके उसको बोलती है। इधर टॉरवेल्ड बहुत कोशिश करता है इसको मनाने की, लेकिन नोरा नहीं बोलती है और नोरा चले जाती है। तो आज का जो हमारी स्टोरी थी वो यही थी। देखिए इस स्टोरी में I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि उस समय बताइए जब Norway जैसी कंट्री में क्या सिचुएशन रही है विमेन लोगों की, और विमेंस को कोई भी राइट नहीं था। इनफैक्ट बताइए वो कितना अपने हस्बैंड की हेल्प करती है, उसके बाद भी उसका हस्बैंड जो है उस के ऊपर ट्रस्ट नहीं करता है, लव करता है, ना उसकी केयर करता है, ना सबसे बड़ी बात ना उसको रिस्पेक्ट नहीं देता है, ठीक है। तो यही सारी एक सिचुएशन जो है, एक फेमिनिज्म टाइप का जो ये प्ले था, feminist play था, ये इस प्ले में दिखाने की कोशिश की गई है। I hope ये प्ले आप लोगों को पसंद आया होगा और समझ भी बहुत अच्छे से आया होगा। अगर कोई डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पे या किसी और प्ले पे मैं वीडियो बनाऊँ तो प्लीज़ आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट करके। And best of luck for your examinations. Thank you.